नमस्कार दोस्तों, एक क्वेश्चन मेरे कमेंट सेक्शन में बार-बार आता है कि भाई इस समय मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, मार्केट भागने वाली है, ये हमें पता भी है। मेरे पास लेकिन पैसे नहीं है, तो क्या मेरे को म्यूचुअल फंड के Against Loan ले लेना चाहिए? और अगर मैं LOAN लेकर के INVEST करूँ तो क्या मेरे पैसे बहुत सारे बन सकते हैं? Because जो मेरा प्रिंसिपल अमाउंट है वो तो बहुत ज़्यादा हो जाने वाला है। तो आज मैं इसी के बारे में आपके साथ डिस्कस करूँगा कि क्या आपको म्यूचुअल फंड के Against Loan लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, उसके पॉजिटिव क्या होने वाले हैं, नेगेटिव क्या होने वाली है। ये पूरी की पूरी वीडियो देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है ताकि आप सही डिसीजन ले पाओ अपने रिस्क एपेटाइट के अगेंस्ट। ये जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आपने LOAN ले रखा है या LOAN लेने की सोच रहे हो या आपको एक्चुअली में काफ़ी बड़े पैसे बनाने हैं LOAN लेकर के, तो बिना टाइम वेस्ट करे सबसे पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आप ऐसी वीडियो से अपडेटेड रहो। शुरू करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहला रिवॉर्ड आता है LOAN. हाँ, इसके अंदर LOAN मिलना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है because जो बैंक है उसका रिस्क कहीं ना कहीं कम हो जाता है because उनके पास एक सिक्योर होल्डिंग होती है जिसके अगेंस्ट वो आपको LOAN देते हैं, जो कि होता है आपका म्यूचुअल फंड। जब भी आप बैंक में जाते हो और वो ये बोलते हो कि भाई मुझे LOAN चाहिए अगेंस्ट माय mutual fund, तो आपको काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको आसानी से वो लेंड कर दें। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपके पास किस कैटेगरी का म्यूचुअल फंड है। अगर आप जाओगे और बोलोगे कि मेरे पास एक माइक्रो कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड है, क्या आप मुझे LOAN दोगे? तो काफ़ी सारे चांसेस हैं कि जो ज़्यादातर बैंक है वो आपको मना कर दे कि हम माइक्रो कैप के अगेंस्ट तो आपको LOAN नहीं दे सकते because वहाँ पे वोलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। वहीं पे अगर आपके पास एक फ्लेक्सी कैप या फिर लार्ज कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड है तो उसके अगेंस्ट आपके LOAN मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसी के साथ साथ जो इंटरेस्ट रेट है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा कम पड़ता है। तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट आता है जब आपके पास म्यूचुअल फंड पड़े हुए हैं, आपको ये पता है कि हाँ भाई मार्केट अब यहाँ से चलने वाली है, तो उस केस के अंदर LOAN Against mutual fund एक बहुत अच्छा ऑप्शन बनाता है। सेकंड, जब भी आपको पता है कि मार्केट के अंदर आपको पैसा लेना है या फिर आपको पैसे की ज़रूरत है या फिर आप पैसा LOAN पे लेना चाहते हो, तो आप जाते हो पर्सनल LOAN के लिए because उसके अलावा कोई और मेजर ऑप्शन आपके पास बचता नहीं है जहाँ पे आपको कैश मिले। जब भी आप पर्सनल LOAN लेते हो तो उस केस के अंदर जो आपका इंटरेस्ट रेट होता है वो अप टू 13 से 18% तक भी चला जाता है, depending on your CIBIL score, right. अगर आप म्यूचुअल फंड के थ्रू जाते हो और कहते हो कि मेरे म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट मुझे LOAN दे दो, तो उस केस के अंदर जो इंटरेस्ट रेट होते हैं वो भी आपको काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। तो इससे एक बेनिफिट ये आ जाता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट रेट देने हैं हर महीने के लेवल पे और आपका जो पैसा है वो सिक्योर पड़ा भी हुआ है। इसी के साथ साथ जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो धीरे-धीरे करके ग्रो भी कर रही होती है, तो धीरे-धीरे करके आप अपना LOAN का अमाउंट भी बढ़ा सकते हो अगर आपको उसकी ज़रूरत होती है। तो इसी वजह से पर्सनल LOAN से ज़्यादा बेनिफिट मुझे लगता है कि म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट आपको LOAN लेना चाहिए। लेकिन मैं अभी ये नहीं कह रहा आपको कि डेफिनेटली आपको ले लेना चाहिए, क्योंकि आपको रिस्क वाला पार्ट को ज़रूर एनालाइज करना चाहिए, उसके बाद ही आपको अप्लाई करना चाहिए LOAN के लिए।
लो इंटरेस्ट रेट डेफिनेटली एक बहुत ही अट्रैक्टिव ऑप्शन हो जाता है ज़्यादातर लोगों के लिए, क्योंकि जहां पे आपको 13% के इंटरेस्ट रेट देने हैं, वहीं पे जो LOAN का इंटरेस्ट होता है Against Mutual Fund वो आपको अप्रॉक्सीमेटली 7 टू 12% के आसपास देखने को मिलता है अगर आप LOAN लेते हो अगेंस्ट अपने Mutual Fund के। थर्ड और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवॉर्ड यही मिलता है जिसके लिए सारे के सारे लोग खुश रहते हैं कि जब भी आप LOAN लेते हो तो उस केस के अंदर क्या होता है, आप प्रिंसिपल भी रीपेमेंट कर रहे होते हो, उसी के साथ साथ आप इंटरेस्ट रेट भी काफ़ी तेज़ी से दे रहे होते हो, लेकिन वहां पे आपके पास ग्रोथ नहीं आती। और इवन अगर आपने थोड़े लंबे समय के लिए LOAN दे दिया तो आपका जो LOAN का अमाउंट है जब आप उसको रीपेमेंट करके कैलकुलेट करोगे तो ऑलमोस्ट डबल पड़ता है। वहीं पे अगर आप Mutual Fund के अगेंस्ट अपने LOAN लेते हो तो उस केस के अंदर जो इंटरेस्ट रेट है वो कम है, उसी के साथ साथ जो आपका पैसा पड़ा हुआ है Mutual Fund के अंदर वो भी रेगुलर बेसिस पे ग्रो कर सकता है अगर मार्केट अच्छे तरीके से ग्रो करती है। तो LOAN अगेंस्ट अगर आप Mutual Fund लेते हो तो जो इंटरेस्ट रेट है, अगर मार्केट अच्छी है तो जो आपका Mutual Fund है वो आपके लिए वैसे भी कवर कर ही लेता है। और इसी वजह से ज़्यादातर लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं LOAN Against Mutual Fund के थ्रू, ताकि उनका LOAN का पैसा भी आ जाए, इंटरेस्ट भी देंगे और उनका Mutual Fund भी बढ़ेगा। तो डेफिनेटली आपके लिए एक विन विन सिचुएशन होगी कि आपके पास एकदम से लमसम पैसा आ भी गया और आपका पैसा भी कंटिन्यूअसली बढ़ता जा रहा है। ये कुछ मेजर फैक्टर हैं जिस वजह से ज़्यादातर लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं कि भाई मेरे को Mutual Fund के Against Loan लेना है। लेकिन क्या ये ऐसे फैक्टर हैं जिसके थ्रू आपको डेफिनेटली LOAN ले लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या इसके अंदर कोई रिस्क इन्वॉल्व नहीं है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो नेक्स्ट सेक्शन में हम ये देखने वाले हैं कि कौन से मेजर रिस्क आते हैं अगर आप LOAN Against Mutual Fund या स्टॉक्स लेते हो। सबसे पहला रिस्क और ये सबसे मेजर भी है, वो है मार्केट वॉलेटिलिटी। अगर आप देखोगे stock market के अंदर सबसे मेजर रिस्क एक ही आता है, वो है मार्केट वॉलेटिलिटी। अगर आप एक लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी सोचते हो, अगर आप मार्केट के अंदर आज पैसा डालते हो और एक्स वाई जी रीजन, किसी भी रीजन की वजह से, चाहे इलेक्शन सही जा रहे हैं, चाहे इलेक्शन के रिजल्ट अच्छे नहीं आए, चाहे फेड ने कुछ कह दिया, किसी देश ने किसी दूसरे देश के ऊपर हमला कर दिया, तो जो आपका रिस्क है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, because जो मार्केट है वो एकदम से गिर भी सकती है। और अगर आपकी मार्केट एकदम से गिर जाती है और वो जो बैंक है उसको समझ आ गया कि भाई ये जो mutual funds हैं अब इनके रिकवर करने के चांसेस कम है या फिर ये और भी ज़्यादा नीचे जाएंगे, तो वो आपके बिहाफ पे उनको बेच करके अपने पैसे भी रिकवर कर सकते हैं। डेफिनेटली वो आपको पहले इंटीमेशन देंगे कि आप हमें ये पैसा वापस दे दो या फिर आप हमें कुछ अमाउंट रीपे कर दो ताकि हम आपकी Mutual Fund को होल्ड कर पाएं। अगर आप उस समय पे उनको रीपेमेंट करते हो तो उस केस के अंदर आपके Mutual Fund फिर भी सेफ रहने वाले हैं, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो वो आपके Mutual Fund बेच देंगे। मार्केट वोलेटिलिटी डेफिनेटली किसी के कंट्रोल में नहीं है, क्योंकि अगर आप कोविड वाला टाइम देखोगे उस समय पे किसी ने भी Mutual Fund या फिर अपने स्टॉक के Against Loan लिया होगा तो वो चाहे या ना चाहे उसका जो Mutual Fund है वो बेच देगा बैंक, ताकि वो अपने पैसे को रिकवर कर पाए। और ये सबसे मेजर रिस्क है, अगर आप कभी भी Mutual Fund के थ्रू या फिर स्टॉक को प्लेज करके पैसा उठाने की कोशिश कर रहे हो मार्केट से ताकि आप INVEST कर पाओ, तो आप दो धारी तलवार के ऊपर खड़े हुए हो, ये आपको दोनों तरीके से काटेगा और जो आपका नुकसान है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो सकता है। तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि अगर आप मार्केट के अंदर आ रहे हो तो आपको ये वोलेटिलिटी को कैसे मैनेज करना है, ये आपका सबसे बड़ा पहला क्वेश्चन होना चाहिए। बिकॉज अगर मार्केट गिरी तो आपके जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी जाएगा, आप LOAN भी पे करते रहोगे और उसी के साथ साथ आपकी ग्रोथ भी ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी। तो ऑलमोस्ट एक इंसान बैंकरप्सी के कगार तक भी आ सकता है। सेकंड मेजर रिस्क आता है एलटीवी, मतलब लोन टू वैल्यू रेशियो। अगर आप किसी भी बैंक के पास जाते हो और आप अपने mutual funds लेकर के जाते हो कि मुझे इसके Against Loan चाहिए, तो वो आपको कैसे कैलकुलेट करके बताएगा कि आपको कितने परसेंट के आसपास LOAN मिलने वाला है। लेट सपोज आप एक स्मॉल कैप का mutual fund लेकर के गए हो जिसके अंदर आपने एक लाख रुपए के आसपास INVEST किया हुआ है। वहां पे वो उस mutual fund का रिस्क असेस करेगा, उसके बेसिस के ऊपर आपको प्रोवाइड करेगा कि भाई मेरे को इतने पैसे के आसपास मैं आपको LOAN दे सकता हूँ। नॉर्मली अगर आप स्मॉल कैप के साथ जाते हो कि भाई इस mutual fund के थ्रू मुझे LOAN चाहिए, तो अप टू 50% के आसपास आपको LOAN मिल जाता है अपने mutual fund के अगेंस्ट। और ये डिपेंड भी करता है कि आपका mutual fund कितनी तेजी से ग्रो कर रहा है, ये डिपेंड करता है कि उसका डाउन साइड प्रोटेक्शन कितना है। ये सारी की सारी चीजें बैंक आपके बिहाफ पे एनालाइज करेगा, उसके बाद आपको एक इंटरेस्ट रेट असाइन करेगा। अगर जहां पे रिस्क ज्यादा होगा वहां पर आपको इंटरेस्ट रेट ज्यादा देना पड़ेगा, उसी के साथ साथ जो आपका LOAN अमाउंट होगा वो भी कम होने वाला है। ये एक मेजर रिस्क आता है अगर आप LOAN Against Mutual Fund लेके आते हो। और इसी के साथ साथ अगर वो mutual fund नीचे गिरता रहता है तो जो इंटरेस्ट रेट है किसी भी रीजन से वो हाई हो जाता है, चाहे आप कह सकते हो इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से या रेपो रेट इंक्रीज होने की वजह से, तो जो आपका इंटरेस्ट रेट है वो भी बढ़ जाएगा। उसी के साथ साथ रिस्क ज्यादा हो गया है मार्केट के अंदर, वो जो आपका LOAN का अमाउंट है वो भी आपको बल्क में रीपेमेंट करना पड़ सकता है depending on the bank's requirement. तो आपको ये समझना पड़ेगा कि एलटीवी एक बहुत ही बड़ा रिस्क है और इसी को और एनहांस कर देता है आपका MCLR, margin cost based lending rate. कि लेट सपोज मार्केट के अंदर रिस्क बढ़ गया, उसी के साथ साथ इंटरेस्ट रेट भी बढ़ गया, तो जो आपके रिस्क हैं वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से बढ़ जाएंगे। इससे बचने का आपके पास कोई ऑल्टरनेट रास्ता नहीं होगा, आपको एक पर्सनल LOAN लेना पड़ेगा और पैसे देने पड़ेंगे बैंक को ताकि आप अपने mutual fund को छुड़वा पाओ और जो बैंक है वो आपके बिहाफ पे उसको सेल ना कर दे। बिकॉज बैंक को एक सेकंड नहीं लगेगा एक सेल बटन दबाने के लिए, बिकॉज उनको अपने पैसे को रिकवर करना है। तो इसी वजह से एलटीवी और एमसीएलआर अगर आप सही से नहीं समझते, सही से इसको नहीं कैलकुलेट करते, तो जो आपका रिस्क है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से बढ़ सकता है। और इसी वजह से ज्यादातर लोगों को भाई mutual fund से दूर रहना चाहिए, बिकॉज वो लिक्विड पे नहीं चलते, वो बहुत ज्यादा मार्जिन कॉल के साइड मूव करने की कोशिश करते हैं। फोर्थ और सबसे मेजर रिस्क आता है रीपेमेंट। अगर आप इस समय पे एक पर्सनल LOAN लेते हो और आपकी जो ईएमआई होती है वो एक या दो बाउंस हो जाती है, तो जो पर्सनल LOAN होता है वो क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वो आपको कॉल करके परेशान करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपके घर पे किसी बंदे को भेज देंगे ताकि वो रिकवर कर पाए, और ये रेयर केसेस के अंदर होता है, राइट। लेकिन अगर आपने mutual fund के Against Loan लिया है और आप ये सोचो कि भाई मैं इस महीने अपनी ईएमआई बाउंस करवाऊंगा और अगले महीने इसका पेमेंट कर दूंगा, और because of X Y Z reason आप उसको रीपे नहीं कर पाते, तो डायरेक्टली जो आपकी म्यूचुअल फंड है उसको उठा करके बैंक बेच देगा और अपना पैसा रिकवर कर लेगा। इसी के साथ साथ जो इंटरेस्ट रेट है वो भी आपका बढ़ जाएगा और सिबिल स्कोर भी आपका खराब हो जाएगा। तो अगर आपको ये लगता है कि किसी भी रीज़न के वजह से मैं रीपेमेंट नहीं कर सकता, तो आपको उससे दूर रहना चाहिए। रीपेमेंट ना करने के कुछ मेन क्राइटेरिया होते हैं। पहला क्राइटेरिया होता है कि भाई आपको कोई आपके पास कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई और आपके पास मेडिकल इंश्योरेंस नहीं है, तो आप रीपेमेंट कहाँ से कर पाओगे? आप नहीं कर पाओगे। इवन आप पर्सनल लोन के अंदर भी दब जाओगे। तो अगर आप लेने की सोच रहे हो लोन, तो सबसे पहले आपको एक मेडिकल इंश्योरेंस लेना चाहिए ताकि आप खुद को सेव कर पाओ। सेकंड ऑप्शन होता है कि भाई आप खुद ही नहीं रहे बिकॉज़ ऑफ भगवान ना करे कोई भी गलती हो गई या किसी भी रीज़न की वजह से, तो भी जो आपकी इन्वेस्टमेंट है, जो आपके परिवार को मिलनी चाहिए थी, वो बैंक बेच देगा। तो उस केस के अंदर आपको टर्म इंश्योरेंस लेना चाहिए। थर्ड, आपकी जॉब नहीं बचती। अब ये किसी के हाल में नहीं है बिकॉज़ पहले जॉब के अंदर जो सेफ्टी मिलती थी वो आज की डेट के अंदर नहीं मिलती, राइट? तो उस केस के अंदर भी आपको at least emergency fund ready करना चाहिए और उसको मेनली एफडी के अंदर पैसा इन्वेस्टेड रखना चाहिए। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि आप लिक्विडिटी है ही नहीं आपके पास, राइट? क्योंकि अगर आपके पास लिक्विडिटी नहीं है और कोई भी मेजर इमरजेंसी आती है तो आप कहाँ से लोगे? आप अगेन एक लोन के ट्रैप के अंदर जाने वाले हो। अगर आप रीपेमेंट नहीं कर पाओगे तो जो भी आपकी हार्ड अर्न मनी है वो पूरा पूरा बैंक उठा करके सेल आउट कर देगा और आपके पास एंड में क्या बचेगा? कुछ भी नहीं। तो अगर आप लोन लेने की कोशिश कर रहे हो म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट, तो ये सारे पॉइंट को आपको सबसे पहले ध्यान में रखना है। और मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है इस समय पे। सो मेरा सजेशन ये रहेगा कि भाई इस समय पे लोन मत ही लेना, क्योंकि इस समय पे लोन लेकर के आप इन्वेस्ट कहाँ करोगे और एक गलत डिसीजन आपका जो पैसा है उसको पूरी तरीके से बर्बाद कर सकता है। ये जो टाइम है ये मार्जिन लेकर के इन्वेस्ट करने का टाइम नहीं है, वो भी एक टाइम आएगा आने वाले टाइम पे, वो टाइम था पास्ट के अंदर, लेकिन आज की डेट के अंदर आपको मार्जिन से जितना दूर है उतना ही रहना है। अगर आपको मार्जिन लेना भी है तो एक पर्सनल लोन एक सेंस फिर भी बढ़ाता है कि अगर आपने किसी भी रीजन से वहां पे डिफॉल्ट करने की कोशिश करी तो जो आपकी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट है वो बर्बाद नहीं होगी और उसी के साथ साथ आपके फैमिली के लेवल पे भी कोई मेजर इशू नहीं आएगा। इवन जो आपका पैसा है वो भी बढ़ता रहेगा और आपके पास होल्डिंग पावर होगी, राइट? तो लोन अगेंस्ट म्यूचुअल फंड मेरे हिसाब से आज की डेट में सेंस नहीं बनाता। अगर किसी को लेना ही है, उसको वेट नहीं हो रहा कि भाई मेरे को नहीं लेना, तो आप पर्सनल लोन के थ्रू जा सकते हो। और मेरे हिसाब से आज की डेट में किसी लोन के थ्रू मत जाओ, सिर्फ और सिर्फ जो भी आपके पास कैश पोजीशन है उसी के थ्रू जाओ। मतलब जो पैसा आप कमा रहे हो वही इन्वेस्ट करो, मार्जिन लेने की जरूरत नहीं है। मार्केट बहुत वॉलेटाइल होने वाली है और अगर आपने मार्जिन लेकर के इन्वेस्ट किया तो आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिस्क ले रहे हो, नॉट श्योर आपको रिटर्न कितने मिलेंगे बिकॉज मार्केट भी ऑल टाइम हाई के आसपास है। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा कि लोन अगेंस्ट म्यूचुअल फंड में क्या बेनिफिट होंगे, क्या रिस्क होने वाले हैं और आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.